नमस्कार, वेलकम. आज का हमारा विषय है जल की टंकी। हम उस जल की टंकी के विषय में बात करेंगे जो टंकी हम छत के ऊपर अर्थात अपने होम के ऊपर, ओवरहेड जिसे कहते हैं, कुछ इसी इंग्लिश में हम कहते हैं ओवरहेड, मतलब छत पे रखने वाली टंकी के विषय में बात कर रहे हैं। इसे कहाँ रखनी चाहिए? तरह तरह के लोग लोगों के मन में कन्फ्यूजन होती है, संशय की स्थिति होती है, कोई कहीं रख लेता है। हमने देखा है कि किसी ने उत्तर में बना रखा है तो किसी ने ईशान में बना रखा है, तो कोई नैऋत्य कोण में बनाता है, तो कोई केंद्र में ही स्थापित कर देता है। तो गलत जगह पर यदि आप गलत चीज़ों को रखते हैं तो vastu में कहीं ना कहीं असंतुलन की स्थिति उत्पन्न होती है और ये समस्या उत्पन्न करना शुरू कर देता है। तो इसे कहाँ नहीं रखा जाए, कहाँ रखा जाए, हम इस बात को चलिए पहले जान लें कि किन स्थानों पे हमें भूल से भी नहीं रखनी चाहिए। हमने देखा कि एक सज्जन ने हमें ले गया था बुला के, जब उनके घर में देखा तो उन्होंने ईशान कोण के ऊपर में, यहाँ जल पे ऊपर में जल की टंकी बना रखी है। बिल्कुल बहुत बड़ी 2000 लीटर कैपेसिटी की ये टंकी उन्होंने इस स्थान पर स्थापित कर रखा था। हमने पूछा कि आपने यहाँ पर क्यों बनाया है, तो उन्होंने बड़ा अच्छा सा सुंदर सा जवाब दिया, उत्तर दिया कि महोदय ये तो आपने भी यूट्यूब पे बताया है कि ये जल का स्थान है। सभी लोग बताते हैं, पेपर में, न्यूज में, सभी जगह इस तरह की बातें होती है कि ईशान कोण है, ये जल का स्थान है, यहीं रखना है, इसलिए बनवा दिया। तो इस प्रकार के लोगों के मन में कन्फ्यूजन हो जाती है कि ये जल का स्थान है तो यहाँ आप overhead tank बना दें। नहीं, ये जल का स्थान अवश्य है, लेकिन ये जल भूमि के जल को दिखलाता है। यहाँ पर आप अंडरग्राउंड वाटर को बनवा सकते हैं, अंडरग्राउंड water tank बनवा सकते हैं, भूमि के ऊपर भी water tank बनवा सकते हैं, कुआं बनवा सकते हैं, बोरवेल लगवा सकते हैं, एक्वेरियम रख सकते हैं, फव्वारा, फाउंटेन सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये छत के ऊपर नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें आप भूमि पर कर सकते हैं, जल से संबंधित कार्य। छत की बात जब आती है तो यहाँ पर छत के ऊपर water tank लगाना बिल्कुल उचित नहीं है, ये स्थान नहीं है। अब इससे रिलेटेड स्थान पूर्व दिशा भी है, यहाँ भी नहीं, उत्तर है इससे रिलेटेड, आपको इन स्थानों से भी बचनी चाहिए। बात करते हैं अब अग्नि के क्षेत्र के, तो अग्नि और जल दोनों एक दूसरे के विरुद्ध और विपरीत प्रकृति के हैं। तो जल और अग्नि यदि आप एक जगह रख देते हैं तो ये स्थिति बिल्कुल सही नहीं होगी। आप स्वयं ये लगा सकते हैं कि एक दूसरे के विरुद्ध हैं दोनों, और एक दूसरे के विरुद्ध अगर एक जगह रखती है तो कहीं ना कहीं ये उथल-पुथल आएगी और vastu दोष ये उत्पन्न करेगा। इस दोष का प्रभाव इस घर में रहने वाले सदस्यों पर पड़ने वाला है। तो आप अग्निकोण में भी छत पे ऊपर जल की टंकी ना रखें तो अच्छा है। कुछ लोगों को देखा है कि यहाँ रख देते हैं कि भारी निर्माण है, 2000 लीटर कैपेसिटी है, बड़ा निर्माण है, ऊंचा है, तो यहाँ रखना सबसे अधिक उपयुक्त होगा। तर्क भी लोगों के होते हैं कई तरह के, कि सभी लोग कहते हैं कि भारी निर्माण, ऊंचा निर्माण इस क्षेत्र में करना चाहिए हमें, इसलिए यहाँ पर जल की टंकी हम रख सकते हैं। इस प्रकार की जो भ्रांतियाँ हैं उसे आप दूर करें। ये स्थान ऊंचा और भारी निर्माण के लिए अवश्य है, ये स्थान भी ऊंचा और भारी निर्माण के लिए अवश्य है, लेकिन ये ऊंचा निर्माण या भारी निर्माण ठोस चीज़ों से होना चाहिए। शास्त्र कहता है कि यहाँ के वाल को भी आप, दीवार को भी मोटी रखें, यहाँ के फर्श को मोटा रखें, छत को ऊंचा बनाएं, मतलब यहाँ निर्माण बड़ा करें, भारी करें, लेकिन ठोस अवस्था में करें, ये चीज़ें कहती है। हम यहाँ पर लिक्विड फॉर्म में जल को नहीं रख सकते। vastu के रूल के अनुसार यहाँ पर जल को रहना उचित नहीं है। तो यदि आपके पास किसी कारण से इस स्थान पर, इस स्थान पर आपने जल की टंकी बना रखी है, घबराने की बात नहीं है। अक्सर क्या होता है कि लोगों ने सीढ़ी घर इसी क्षेत्र में बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं। उनको ये सुविधा होती है कि सबसे ऊंचा स्थान पर जल की टंकी रखना है, उन्होंने सीढ़ी घर के ऊपर रख दिया। ये भी एक तर्क होता है कि ऊंचे स्थान पर रख दिया उन्होंने। तो ये बात सीढ़ी घर के ऊपर जल की टंकी आप रख सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, लेकिन इस इन स्थानों पर जल की टंकी आप नहीं रख सकते। यदि आपके सीढ़ी घर हैं तो भी नहीं रख सकते। उनके तर्क होते हैं कि लोगों ने कहा है कि सीढ़ी घर के ऊपर रहने चाहिए, बिल्कुल रख सकते हैं, लेकिन जब वो सीढ़ी घर जल के टंकी वाले स्थान पे बना हो तो ही आप वहाँ रख सकते हैं। देखिए इतने स्थान कट गए। ब्रह्म स्थान यहाँ भी नहीं बनाना है, कुछ लोग ब्रह्म स्थान में भी टैंक रख देते हैं, सेंटर में रख दिया है, चारों तरफ जल के प्रभाव एक समान से होंगे। लेकिन आपको जो चुनना है जल के लिए, अब आपके पास एक छोटा सा ही क्षेत्र बच रहा है, पश्चिम और वायु कोण का क्षेत्र, ये क्षेत्र बच रहा है। तो इसमें एक आता है वेस्ट के बाद और नॉर्थ वेस्ट के बाद, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट का जोन आता है इस बीच में, ये इतना स्थान। आप अगर एक तरह से देखें तो पश्चिम के बाद और वायु कोण तक, इस स्थान के बीच में यदि आप यहाँ भी टंकी रख देते हैं, यहाँ भी टंकी रख सकते हैं, तो ये ठीक है। जल की टंकी के लिए अभी तक के जो वास्तुशास्त्रियों ने अपने शोध के अनुसार देखा है, बहुत बड़े बड़े वास्तुशास्त्री हैं, सभी ने अपने शोध और निष्कर्ष निकाला कि ये जल की टंकी के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है। एक तो ये ठोस अवस्था में है तो वजन के लिए भी ये पश्चिम दिशा सही है, दूसरा ये लिक्विड अवस्था में है तो लिक्विड के लिए भी ये दिशा सही है। तो दोनों की स्थिति के अनुसार ये सर्वोत्तम दिशा आपके पास आती है। इस दिशा में आप जल की टंकी को रखें, ये आपके लिए उचित है। तो आज के अंक में हमने देखा कि जल की टंकी के लिए सबसे अधिक स्थान कहाँ है। कुछ लोग कहते हैं कि चेंज कैसे करें, जल की टंकी को चेंज करना आसान है, विशेषकर यदि आपके पास प्लास्टिक वाली टैंक है तो आप उसे इजी वे में प्लम्बर बुलाकर चेंज कर सकते हैं, कोई बड़ी समस्या नहीं। हाँ, सीमेंटेड टैंक है तो समस्या है, स्थिति अगर आपकी बदलने की ना हो तो प्रयास करें। मान लिया जाए आपने यहाँ बना दिया है यदि टैंक, तो आप यदि एक ऊंचा निर्माण यहाँ करते हैं, ऊंचा निर्माण यदि घर में इस स्थान पर है तो भी इसके दोष को संतुलित करने का प्रयास करेगा। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।